ये दोस्तों, this is my case, well, कभी-कभी, हम लोग अपने Day-to-day Life में ऐसे चोड़े-चोड़े sentences को बोलते हैं, जहां पर हम लोग कहते हैं, कैसे नहीं पढ़े, कैसे नहीं चले, कैसे नहीं खाये, कैसे नहीं सोये, मिन्स हम लोग सामने वाले से पूछ रहें कि कोई काम कैसे नहीं किया जाए इसको बेहतरीन तरीके समझने के लिए एक इक्जमपल देखिया फर्मेटीव का जैसे कि कोई सवाल है आप बना रहे हैं उसको नहीं बन रहा तो आप पूछते अपने दोस्ट से या टीचर से इस स सबसे पढ़े लगाएंगे हो नोट वह सिर्भाव आया यहां पर हो नोट उसके वर का फॉर्स्ट फॉर्म और लास्ट में अधर वर्ट छोड़ा स्टेक्चर है और बहुत ही असान है तो देखते हैं सेंटेसिस कैसे नहीं पढ़े इसके लिए बोलेंगे हो नोट इक शृदो पड़ेगा तो अंग्रेजी कैसे नहीं सिखे मतबं कौन कौन से जो तरीके अंजो आपको नहीं कड़ना है क्योंकि सबंसे लोगए अपने इंगलिस को अलग अलग तरीक livres तो प्रू रहे तो सकता है वह तरीका गलत हो तरी तरीका से आपको किसे नहीं खाए किस तरीकेसे नहीं खाए इसके लिए बोलेंगे हव नोट रात में कैसे नहीं सोए किस परकार से रात में नहीं इसके लिए बोलेंगे how not to sleep at night how not to sleep at night क्योंकि बहुत लोगों का तरीका होता गलत तरीके सोने का तो यहां पर हम लोग बोल रहे हैं गाइज इसी जूर में आपको एक संदेश देरां सकूर ट्रांसल के जाट किजिए कमेंट बॉक्स में इफ यू मेक एनी मिस्टेक दैनल करेक्टिट गाइज अगर वीडियो पसंद आज वीडियो को लाइक कीजिए मेरे चैनल को सस्क्राइब कर दे और बैल आइकोन को हिट क कर दे ताकि मेरा रोज आने वाले वीडियो को नोटिफिकाशन विल्कुल ट्याप पर मिलती रहें थैंक्स तो वाचिन फ्रेंड्स एंड डिनोट फोगट दो से दिस वीडियो